एक एस्टेव एस्पी पर्दम विलोचन शुक्ल ने मैकस इंडिया रिसर्च कमपनी के जितेंदर राठे के पीछे टीम लगा रखी थी और फर्जी नाम से फोन कर ग्रहा को से पैसा दोगुना कराने के नापर शेयर मार्केट में लाग रुप लगवा कर हड़ लेदा था उ उजेन हाल मुकाम नंदा नगर की है यहां पर पारवी से लेकर सनातक तक पढ़े कर्मचारियों को नौकरी पर ठगी की ट्रेनिंग दी जाते थी खंडेलवाल ने कंपनी के विनुद विश्वकर्मा और जितेंदर सराठे को ठेके पर दे रखी थी उनसे दो लाक रुप मह लेता था कमडी के दफतर से 48 से मॉनिटर कंप्यूटर और बोर्ड वह हैडफोन और 46 मुबाइल जबत हुए हैं कंपनी से बी से रजिस्टर नहीं थी मैनजर विश्वकर्मा विफरार हो गया जो मुल्जम पकड़ाएं है उनमे आर्स ने एंपिय कर रखा है इसके लावा सब्सक्रावी बीएस से बीकॉम बीए इंजिनेरिंग एमकॉम एमे और आईएटी में पढ़े युवकी उति इसमें शामिल है पढ़े लिके लोगों का इस्तमाल कर लोगों को ठगने का काम किया जा रहा था और उनका पुरा नेटवक तलाशने के बाद ही चापे की कारव सुहेल उमर खान रुपेश सुनिल सोनी नितेश नसीब यादव सत्याभय यादव उदय मनोहर पवार मुकेश बल्राम तवल्ला जस्वंत जाटव अजहर जलाव दीन कुरेशी संदीप मान सिह सोलंकी शुभ प्रकाश कुमरावत मनीश कृष्ण कुमार गुपता अमन दी सहित कई महिलाएं शामिल है और ये सबी लोग नाम बदल कर ग्रहकों को फोन करते थे और पैसा दुगना करवाने की नाम पर डीमेट अकाउंट में पैसा जमा करवा लेते थे और अब चापा मार कारवाई कर ली गई है और इन से इनके द्वारा किये गए तमाम ठगी के ब लाइकन फोर मोर अपडेट्स